साइनस का बढ़ना कई गंभीर बीमारियों की वजह बन सकता है, जिसमें अस्थमा भी शामिल है। अगर आप साइनस से राहत पाने चाहते हैं तो इन gharelu nuskhe को ज़रूर आजमाएँ। दोनों आंखों के बीच तेज दर्द से परेशान। आपकी दोनों आंखों के बीच होने वाले दर्द को साइनस का दर्द भी कहते हैं और ये एक प्रकार का इन्फेक्शन है, जो किसी भी उम्र के व्यक्ति को प्रभावित करता है। ये इन्फेक्शन आमतौर पर सर्दी, प्रदूषण और एलर्जी की वजह से होता है, जो आपको शारीरिक के साथ साथ मानसिक रूप से परेशान करता है। साइनस में अक्सर चेहरे पर सूजन और तनाव दोनों ही दिखाई देते हैं। इसके अलावा ऐसे बहुत से कारक हैं, जो आपकी परेशानी को बढ़ाने का काम करते हैं। साइनस का बढ़ना कई गंभीर बीमारियों की वजह बन सकता है, जिसमें अस्थमा भी शामिल है। अगर आप साइनस से राहत पाने चाहते हैं तो इन gharelu nuskhe को ज़रूर आजमाएं, जो आपको तुरंत आराम पहुंचाएंगे। सेब का सिरका। साइनस से राहत पाने के लिए आपको दिन में दो बार तक पानी में सिरके को मिलाकर कुल्ला करने की ज़रूरत है। चून की विनेगर में एंटीबैक्टीरियल और एंटीफंगल गुण मौजूद होते हैं, जो नाक के साइनस के पीएच को संतुलित करने में मदद करती है। विनेगर की मदद से बलगम को साफ भी किया जा सकता है। विनेगर को सिर्फ पीने से ही एलर्जी के लक्षणों को कम करने में मदद मिलती है। नारियल तेल। आपको एक माउथ वॉश की तरह नारियल तेल को अपने मुंह के अंदर लगाना है। आप पाँच मिनट तक इसे लगा सकते हैं और गुनगुने पानी से कुल्ला कर मुंह को साफ कर सकते हैं। साइनस की समस्या से राहत पाने के लिए आप रोज़ाना इस नुस्खे को आजमाएं। डिटॉक्स बाथ। नहाते वक्त अपनी पानी की बाल्टी में गर्म पानी भर लें और उसमें एक चम्मच सेंधा नमक मिलाएं और आधा कप बेकिंग सोडा डालें। फिर उसमें छः से आठ ड्रॉप टी ट्री ऑयल डालें और नहाएं। रोजाना करीब 15 से 20 मिनट ऐसा करें। इन सब में मौजूद एंटीबैक्टीरियल गुण साइनस से राहत दिलाते हैं और शरीर से विषाक्त पदार्थ बाहर निकालते हैं। भाप बलगम को बाहर निकालने में मदद करती है। आप एक गर्म पानी के कटोरा लें और तौलिया लेकर मुंह को ढक लें। पानी में मेंथॉल, कपूर और नीलगिरी का तेल भी मिला सकते हैं। अपने सिर को तौलिया से ढक लें क्योंकि मुंह को कटोरे के पास ले जाएं। गर्म पानी से नहाना भी आपको काफ़ी हद तक फ़ायदा पहुंचाने का काम करता है। अगर आपको किसी प्रकार की कोई बीमारी है और इसमें से किसी भी चीज़ से एलर्जी है तो इन नुस्खे को अपनाने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। ऐसी स्थिति में चिकित्सीय परामर्श अनिवार्य है।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।